दोस्तों, इतनी छोटी सी लाइफ में ना हमारे बहुत सारे गोल होते हैं और उनमें से एक गोल होता है कि हमारा जो फ्यूचर है, हमारा जो करियर है वो बिल्कुल सिक्योर हो जाए। और आज की जो वीडियो उसका मेन मोटिव यही होने वाला है। आज मैं आपको अपडेट देने वाला हूँ एक ऐसी पर्टिकुलर कंपनी के बारे में जो आपको इस गोल को सेट करने में आपकी बहुत हेल्प करने वाली है। मैं आपको आज देने वाला हूं गूगल के अंदर जॉब की अपडेट जो कि आपके लिए करियर को एक बूम तक पहुंचा सकती है। स्टार्टिंग सैलरी आपकी टेन एल पी होने वाली है। फ्रेशर कैंडिडेट हैं, आप गूगल में अप्लाई कर सकते हैं। सारी इंफॉर्मेशन आपको इसी वीडियो में मिलने वाली है, तो जल्दी से आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। और एक छोटा सा टास्क हम यहाँ पे और रखते हैं, आपको बताना है कि आपको वीडियो का कंटेंट कैसा लगा, वो आप वीडियो के लास्ट में बताओगे। और इन द स्टार्टिंग आपको ये बताना है अगर आपने हमारी वीडियो को लाइक करा है तो कौन से नंबर पे हमारी वीडियो को लाइक करा है। अगर आपने डिसलाइक भी करा है, डोंट वरी, आप नीचे ये बता दीजिए आपने कौन से नंबर पे डिसलाइक करा है। सो आई होप आप वीडियो को लाइक कर चुके होंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। So welcome back to job vacancy result. मैं Sachin Chauhan आपके लिए लेके आ चुका हूं आपके करियर को बूम पे ले जाने के लिए बहुत ही ज्यादा गोल्डन अपॉर्चुनिटी की अपडेट। गूगल पर्टिकुलर कंपनी के अंदर एक जॉब निकली है जहां पे फ्रेशर लेवल पे आप अप्लाई कर सकते हो। एप्लीकेशन फीस भी आपको कुछ पे नहीं करनी है, ऑफिशियली वेबसाइट पे आपको अप्लाई करना है। लिंक आपको नीचे के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं कौन सी प्रोफाइल पे जॉब निकली है। तो यहाँ पे आपकी प्रोफाइल IT support engineer की होने वाली है। अगर आप ग्रेजुएट हैं आप अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आप लास्ट ईयर स्टूडेंट हैं तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। फुल टाइम आपकी जॉब होने वाली है। अगर बात करें लोकेशन की, जो सबसे बड़ा फैक्टर होता है, तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि जितनी भी टॉप एमएनसी कंपनी होती है वहां पे क्या पार्ट होता है, वैकेंसी निकली है, उस वैकेंसी को आप बेंगलोर में हो तो वहां से कंटिन्यू कर सकते हो, आप नोएडा में हो नोएडा से कंटिन्यू कर सकते हो, चेन्नई में हो चेन्नई से कंटिन्यू कर सकते हो। मतलब यहाँ पे उनके हेड ऑफिस या उनके ऑफिस कहीं भी किसी भी सिटी में अवेलेबल है, आप वहां से कंटिन्यू कर सकते हो। तो मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि टॉप एमएनसी कंपनी के अंदर आपको लोकेशन का बैरियर नहीं होना चाहिए। जैसे यहाँ पे IT support engineer profile पे जॉब निकली है तो काफी सारे पर्सन जिनका आईटी से बैकग्राउंड होने वाला है उसको इस प्रोफाइल के बारे में पता होगा कि हाँ स्किल सेट की डिमांड करी जाती है। वो सारे स्किल सेट आपको नीचे दिए गए लिंक पे तो मिल ही जाएंगे, फिर भी जो स्पेशल हैं और जिनकी इंपॉर्टेंस सबसे ज्यादा है वो मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। IT support engineering के अंदर आपका जो सॉफ्टवेयर और hardware, yes again hardware, networking, आपका वीपीएस हो गया, इनसे रिलेटेड आपकी नॉलेज होनी चाहिए। साथ में आपकी जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है उसके रिलेटेड नॉलेज होनी चाहिए, और जो आपके ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं वो विंडो हो, आपका लिनक्स हो, उससे रिलेटेड आपकी यहाँ पे नॉलेज होनी चाहिए। और जितनी भी बड़ी कंपनी है ना, वो यहाँ पे एक चीज़ आइडेंटिफाई करती है कि आपने क्या अपने पास्ट के अंदर किसी प्रोजेक्ट पे या किसी भी पर्टिकुलर चीज़ पे काम किया है जो आप रिप्रेजेंट कर सकते हो। आई एम नॉट सेइंग कि आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए किसी कंपनी का, आई एम सेइंग कि आपके पास लाइव प्रैक्टिकल या कोई प्रोडक्ट का एक्सपीरियंस होना चाहिए, क्योंकि वहां पे ही आपने आपको किसी दूसरे पर्सन से डिफरेंट दिखा सकते हैं। तो आई होप आपको सारे डाउट एंड क्लियर हो गए होंगे। अगर स्टिल मन में कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेश्चन है, तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, क्योंकि मुझे एक डाउट बहुत है कि यार क्या आप चाहते हैं मैं और डिटेल में इन चीज़ों को एक्सप्लेन करूं, क्योंकि कोई भी जॉब अगर निकलती है उसकी पूरी डिटेल 20 से 25 मिनट की होती है, और मैं यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप भी आपको दिखाऊं कि ये अप्लाई करना है, यहाँ पे आपको ये फिल करना है, तो वो आपको बेटर लगेगा, या जिस तरीके से मैं इस समय जॉब का ओवरव्यू आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ये चीज़ें आपको बेटर लगती है। नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताइएगा। मैं Sachin Chauhan आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट कंटेंट के साथ। जय हिंद।